तो Java लैंग्वेज सीखने की सीरीज में आज हम लोग इनकैप्सुलेशन का एक और पार्ट देखेंगे, जहां पे हम लोग यूज करेंगे constructor method encapsulation के साथ। ओके, तो constructor मेथड बहुत ही ज़्यादा रोल प्ले करता है कॉम्प्लेक्स डेटा को हैंडल करने के लिए, तो वो भी हम लोग देखेंगे कि वो कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, constructor मेथड के थ्रू सारा काम करेंगे। तो उसके लिए हम लोग यहाँ पे एक फाइल बना लेते हैं और कॉन्सेप्ट मैंने आपको बता रखा है। तो जो भी चीज़ हमने यहाँ पे कर रखा है इसको मैं डिलीट कर देता हूँ ताकि मैं सेम क्लास को यूज़ कर सकूँ। मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे क्लास यूज़ करना एक चैलेंज टास्क हो जाता है जहाँ पे आप सेम क्लास को यूज करते हो। तो सपोज यहाँ पे हमने ले लिया इनकैप्सुलेशन ही मेथड लेते हैं, encapsulation public static void main finish. All right, तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, एक क्लास बनाते हैं, क्लास स्टूडेंट्स। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बता रखा है इनकैप्सुलेशन का कॉन्सेप्ट, जहाँ पे हमने getter setter method भी देखा है और उससे पहले एक और प्रोग्राम किया था। तो यहाँ पे आईडी ले लेते हैं और एक लेते हैं स्ट्रिंग नेम। ऑल राइट, हमें यहाँ पे सबसे पहले यूज कर लेना है getter setter method और उससे पहले भी यूज कर लेना है हमें constructor. तो constructor के लिए यहाँ पे आप सारे काम लिख के करोगे, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग ये भी देखेंगे कि इक्लिप्स कैसे हमें जनरेट करके देगा। तो लास्ट वीडियो में मैंने आपको दिखाया भी था कि getter setter method कैसे जनरेट कर सकते हो। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स को डायरेक्टली कॉल करवा लेते हैं, क्योंकि हमने सीखा है कि जो हमारा constructor मेथड होता है वो सेम वही नेम होता है जो हमारा क्लास नेम होता है। तो यहाँ पे constructor मेथड बना दिया। जो यहाँ पे है आईडी और नेम वो यहाँ पे आप ले सकते हो। तो इंट आईडी और यहाँ पे आप असाइन कर लीजिए नेम को भी, तो स्ट्रिंग नेम। तो यहाँ पे आपको हो जाएगा this dot I D, ये हम लोग कॉल करवाएंगे तो उसी टाइम पास कर लेंगे, और this dot name. All right, इसको डायरेक्ट ऑब्जेक्ट बनाते हैं। तो S one equals to new students, यहाँ से हम लोग पास कर लेते हैं क्या, वन जीरो वन और यहाँ पे संजीत। ऑल राइट, तो जैसे ही यहाँ पे constructor कॉल होगी ये वैल्यू असाइन हो जाएगी अपने आप, क्योंकि constructor अपने आप कॉल हो जाती है जब हम लोग यहाँ पे ऑब्जेक्ट बनाते हैं, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट बनाया, यहाँ पे वैल्यू पास किया, यहाँ पे वैल्यू असाइन हो गया। अब यहाँ पे getter setter method, तो getter setter method के लिए मैंने आपको बताया था सबसे पहले आप आईडी के लिए कीजिए, तो उसके लिए सेट करना है वैल्यू। तो आप क्या लिख सकते हो, वॉइड सेट आईडी, और सेट आईडी करने के लिए यहाँ पे आप ले लोगे इंट आईडी और यहाँ पे this dot ID equals to ID. All right, अब यहाँ पे आप बोलोगे कि this dot ID यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है, हमने अलग अलग क्यों लिया? तो अलग अलग ज़रूरत पड़ जाती है जब आप चीज़ों को हैंडल करते हो ना रन टाइम पे, तो वहाँ पे आपको अलग अलग लेने पड़ जाते हैं। Constructor के थ्रू ही सारा काम आप नहीं कर सकते हो, रन टाइम पे आपको हैंडल करना पड़ जाता है अलग अलग मेथड से, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे आपको getter setter method यूज कर लेने होते हैं अलग से, ठीक है। तो ये सेट हो गया। गेट करने के लिए रिटर्न करवानी है तो यहाँ पे इंट गेट आईडी और यहाँ पे आप कर सकते हो return this dot ID. All right, उसी तरह यहाँ पे नेम के लिए भी बनाते हैं, तो यहाँ पे आप कॉपी कर सकते हो, कंट्रोल वी, यहाँ पे सेट नेम, यहाँ पे स्ट्रिंग, यहाँ पे भी नेम और यहाँ पे गेट नेम, यहाँ पे दिस डॉट नेम और यहाँ पे भी ऑल राइट। तो getter setter method यहाँ पे हमारा बन गया है, ये स्ट्रिंग हो जाएगा और constructor भी बन गया। ऑल राइट, अब यहाँ पे आप कुछ भी प्रिंट करवा लीजिए। सपोज आपको आईडी प्रिंट करवाना है तो यहाँ पे आईडी प्रिंट कैसे करवा सकते हो, जो यहाँ से वैल्यू रिटर्न हुई है तो उसको यहाँ पे आप चाहो तो वेरिएबल नेम में स्टोर करवा सकते हो, ID equals to S one dot get I D, यहाँ पे ये खुद डिस्प्ले करवा देता है। और स्ट्रिंग नेम में क्या करना है, S one dot get name. अभी यहाँ पे देखिए, अब आप बोलिएगा कि यहाँ पे तो हमने गेट मेथड को कॉल किया है, सेट वाला तो कॉल ही नहीं किया। तो वही मैं आपको बता रहा था कि कुछ चीज़ें आपको कॉन्फ़िगर करने पड़ जाते हैं रन टाइम पे, वो भी हम लोग देखेंगे। तो वहाँ पे आप सेटर मेथड का यूज कर लेते हो। तो सबसे पहले यहाँ पे इसको प्रिंट करवा लेते हैं नेम, तो यहाँ पे आईडी भी कर लेते हैं। तो right click, run as Java application, देख सकते हो आ गया। Constructor मेथड से यहाँ पे हमने वैल्यू भेजा और डायरेक्टली यहाँ पे हमने गेट मेथड के थ्रू उसको कॉल करवा लिया। अब देखिए, सपोज यहाँ पे हम लोग ये लिखते हैं कि यदि यूजर संजीत नेम भेजता है ना, तो वो डेटा यहाँ पे डिस्प्ले होनी चाहिए, लेकिन संजीत यदि नहीं भेजता है तो वो डेटा यहाँ पे डिस्प्ले नहीं होनी चाहिए, वो बोल देगा फॉल्स वैल्यू। तो ये जो कंडीशन हम लोग लेंगे ना, इसके लिए यूज हो जाएगा हमारा सेटर मेथड। कैसे होगा, सपोज यहाँ पे हमने कंडीशन लगाया क्या कंडीशन लगाया कि जो वैल्यू आ रही है ना हमारी नेम में, यदि वो नेम संजीत के इक्वल हो तब तो वो हमारा प्रिंट हो जाए, अदरवाइज वो हमारा प्रिंट ना करवा के वो हमें ये लिखे इनवैलिड डेटा। ओके, सपोज ये हमें कंडीशन लगानी है, तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे आप लिख सकते हो if name dot equals ignore case, ठीक है, name dot equals ignore case यदि यहाँ पे संजीत के इक्वल हो तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, इसको प्रिंट करवा सकते हो, नहीं तो यहाँ पे आप क्या बोल सकते हो एल्स में, या तो सिंपली आप यूज कर सकते हो कोई भी प्रिंट वैल्यू, मतलब किसी भी वैल्यू को प्रिंट करवा सकते हो, या फिर डायरेक्टली इस मेथड को कॉल करवा सकते हो। चूँकि हमें सेटर मेथड देखना है तो यहाँ पे सेटर मेथड को कॉल करवा लेते हैं। तो सेटर मेथड यहाँ पे हम लोग लिख लेते हैं सेट नेम एस वन के through, S one dot set name, और यहाँ पे हम लोग भेज देते हैं क्या, संजीत। ऑल राइट, जब ये जाएगा यहाँ पे कॉल होगी वैल्यू और वापस यहाँ पे रिटर्न होगी। तो S one dot set name के साथ ही यहाँ पे क्या कर लेते हैं हम लोग, S Y S O control space, और यहाँ पे हम लोग इसको प्रिंट करवा लेते हैं। तो डायरेक्टली यहाँ पे भी गेटर मेथड कॉल करवा लेते हैं। तो यहाँ पे नेम होगा, ठीक है, यहाँ पे भी कर लिया नेम, यहाँ पे कर दिया S one dot get name. यहाँ पे ये वाला वेरिएबल यूज नहीं होगा नेम, ठीक है। आप चाहो तो यहाँ पे नेम पे असाइन कर सकते हो, यहाँ पे आप असाइन कर सकते हो name equals to S one dot get name, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे कॉल करवा लोगे उसको और यहीं पे आप फिर से प्रिंट करवा दोगे नेम को। ऑल राइट, तो सपोज ये हमने वैलिडेशन लगा दिया, यहाँ पे आईडी को हम लोग बाद में प्रिंट करवा लेते हैं। आप चाहो तो इसको पहले रख सकते हो, यहाँ पे आप यहाँ पे रख दीजिए। ऑल राइट, अब देखिए यहाँ पे क्या होता है। अभी यहाँ पे हम लोग भेज रहे हैं जावा, तो जावा केस में ये क्या रिस्पॉन्ड करेगा वो देखते हैं। रन एज जावा एप्लीकेशन, तो देख सकते हो संजीत आ गया। यहाँ से हमने डेटा सेंड किया जावा, लेकिन चूंकि यहाँ पे हमने कंडीशन लगा दिया कि यदि रिटर्न वैल्यू जो है वो संजीत नहीं है तो यहाँ पे हमारा वैल्यू सेट हो जाए। उसके बाद यहाँ पे हम लोग फिर से मेथड को कॉल करवा लिए और यहाँ पे नेम को प्रिंट करवा लिए। तो यहाँ पे हमारा हो गया वैलिडेशन। तो यहाँ पे यूजर को हमने रेस्ट्रिक्ट कर दिया, ठीक है, कि वो नेम संजीत ही भेज सकता है।
या फिर कोई भी नेम भेजेगा तो यहाँ पे उसको संजीत ही प्रिंट होगा। ऑलराइट, तो ये हो गया आपका constructor के थ्रू getter setter method और डेटा को हैंडल करना। आने वाले वीडियो हम लोग ये भी देखेंगे कि एरे का यूज इसमें कैसे कर सकते हैं, जहाँ पे यूजर रन टाइम पे वैल्यू एंटर करेगा और एरे के थ्रू हम लोग सारे डेटा को प्रिंट करवा रहे हैं। तो सपोज एक यूजर ने फाइव डेटा को भेजा, मतलब एक स्टूडेंट के फाइव डिटेल्स, और वो एक स्टूडेंट के लिए ही नहीं, सपोज वो फाइव स्टूडेंट के लिए भेज रहा है, तो उसके लिए कैसे कर सकते हैं, क्योंकि एरे में हम लोग मोर देन वन वेरिएबल के लिए यूज करते हैं। ओके, तो वो हम लोग आने वाले वीडियो में देखेंगे, वो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। तो उम्मीद है वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी। सब्सक्राइब जरूर कर लेना चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, happy learning.